नमस्कार, लोकसभा चुनाव से जुड़ा capital TV का खास शो 24 करण विपक्ष बेदम देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। पूरा विपक्ष किसानों का समर्थन करते करते खुद के लिए समर्थन जुटाने की कोशिश में जुट गया है। अलग अलग राज्यों में टूट की खबरें सामने आ रही है। आज इंडिया अलायंस का एक और विकेट गिर गया। जम्मू कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री और नेशनल कॉन्फ्रेंस के नेता Farooq Abdullah ने कहा है कि उनकी पार्टी अपने दम पर लोकसभा चुनाव लड़ेगी। तो वहीं टीएमसी सांसद mimi chakraborty ने Mamata Banerjee को सरप्राइज देते हुए अचानक अपना इस्तीफा भेज दिया। दिल्ली में केजरीवाल और कांग्रेस पार्टी के बीच के भी रास्ते अलग हो गए हैं और खबर है कि केजरीवाल और भगवंत मान Mamata Banerjee से गुपचुप मुलाकात करने जा रहे हैं और बड़ी बात यह है कि ये मुलाकात 21 फरवरी को Punjab में होगी। तो क्या तीसरा फ्रंट भी तैयार हो रहा है? आज इसी पे चर्चा करेंगे। मेरे साथ जुड़े हैं capital TV के editor in chief Dr.Manish Kumar और executive editor Rajiv ji. Sir, आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
धन्यवाद।
शुरुआत Farooq Abdullah से करते हैं। आज एक और विकेट गिर गया।
देखिए, ये छठा विकेट है और टोटल अगर आप ये देखिए, जो 28 पार्टियों की इंडी गठबंधन थी उसमें 12 पार्टी बाहर चली गई, बच गए 16, 16 बचे हैं और यूपीए में कुल मिलाकर के संख्या थी 19। क्या होगा भाई, ये तो यूपीए से भी बिखराव होना शुरू हो गया। तो पहला काम ये करना चाहिए, मीडिया वालों को इंडी गठबंधन बुलाना बंद करना चाहिए। इनको कहना चाहिए भाई यूपीए, क्योंकि बाकी तो वही सब बचे हुए हैं जो यूपीए में है। ममता चली गई, अखिलेश चले गए, केजरीवाल चले गए, एक के बाद एक, आज विकेट गिर गया इनका भी। तो कुल मिलाकर के देखिए छह पार्टियां तो पहले ही वामपंथी वो यूपीए में है, लेकिन इंडी गठबंधन में भी नहीं है, क्योंकि ये लोग अलग-अलग लड़ेंगे एक दूसरे के साथ। केरल में भी अलग से लड़ेंगे ये लोग। तो ये जो ख्याली पुलाव बनाया जा रहा था, वो ख्याली पुलाव जो है वो हंडी टूट गई, बीच में ही फट गई। और इसीलिए ये लोग डर्टी पॉलिटिक्स पे उतर आए हैं। ये ऐसे नहीं चल रहा है ये आंदोलन। कांग्रेस पार्टी का वो प्लान बी है जिसकी वजह से वो चाहते हैं कि सरकार को जो है बैड लाइट में पेश किया जाए। आज एक आंदोलनजीवी, आजकल तो बहुत सारे नेता पैदा होंगे ना, किसान नेता, वो बोलते बोलते बोल गया कि देखिए हमारा पर्पस जो है ये मोदी राम मंदिर की वजह से उसका ग्राफ बहुत हाई हो गया है।
उस ग्राफ को नीचे करना जरूरी है। मतलब आपका मोटिव किसानों के लिए कोई मांग नहीं, आपका मोटिव जो है वो प्रधानमंत्री मोदी और बीजेपी को डाउन करना है।
बिल्कुल सर, Farooq Abdullah ने कहा है कि उन्हें किसी गठबंधन की जरूरत नहीं है, वो अकेले चुनाव लड़ेंगे। ये बड़ा झटका तो है, लेकिन एक और खबर ये चल रही है कि Farooq Abdullah NDA में शामिल होंगे, इसको कैसे समझें?
देखिए, अगर Farooq Abdullah चाह रहे NDA में शामिल हों तो ऐसा लगता है कि भारतीय जनता पार्टी को सीधे तौर पर नो कह देना चाहिए, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी ने एक बार पीडीपी के साथ गठबंधन किया और सवालों के जवाब देते देते उसके नेता थक चुके हैं।
जी,
जम्मू कश्मीर की स्थिति अगर Farooq Abdullah को देखें, पिछले कुछ दिनों से जो बयानबाजी कर रहे थे, पाकिस्तान के साथ समझौता होना चाहिए, यहां तक बोल दिया कि जो कश्मीर के अंदर आतंकवादी घटनाएं हो रही है, अगर पाकिस्तान के साथ बातचीत नहीं करेंगे तो ऐसे ही घटनाएं होती रहेगी, लोग मरते रहेंगे। ऐसे लोगों के साथ भारतीय जनता पार्टी को गठबंधन नहीं करना चाहिए, उसका कोई प्रभाव है ही नहीं। ये अकेले चुनाव लड़ने की घोषणा क्यों किया? क्योंकि Farooq Abdullah हो या महबूबा मुफ्ती हो या कांग्रेस हो, ये तीन पार्टी अगर वहां पर जम्मू कश्मीर में गठबंधन करे तो फिर कितनी सीटों पर समझौता होगा? कांग्रेस के साथ गठबंधन का मतलब है अभी पांच सीटें हैं जम्मू कश्मीर में, एक सीट लद्दाख में चला गया। लोकसभा की पांच में से दो सीटें भारतीय जनता पार्टी के पास है, तीन है नेशनल कॉन्फ्रेंस के पास। अब तीन सीटों में से वो कौन सा सेक्रीफाइस करेगा? Farooq Abdullah को तो ऐसे भी इंडी अलायंस से बाहर आना ही था, सिर्फ परसेप्शन बनाना था कि नहीं नहीं हम भारतीय जनता पार्टी को हराने वाले गठबंधन के साथ हैं, मोदी के विरोधी गठबंधन के साथ हैं। क्योंकि तीन सीटें जब उसके पास ऑलरेडी है लोकसभा में, तो क्या तीन लोकसभा सांसदों के बदले वो दो सीटों पर मान ले, तीन सीट पर वो चुनाव लड़े, उसके बाद तीन सीट अगर बचे हुए, इस बार तो दो ही सीट बचेंगे, एक तो लद्दाख में चला गया, तो उसके बाद दो सीटों में एक पीडीपी एक कांग्रेस, और दोनों के दोनों सीटें जो है वो भारतीय जनता पार्टी की गारंटीड जीत वाली है, जम्मू और उधम सिंह नगर। तो ये दोनों जगह पर भारतीय जनता पार्टी जीतेगी, लद्दाख में जीतेगी। घाटी के क्षेत्रों में जो डिलिमिटेशन में खेल हुआ है और पहाड़ी जनजाति को ये एसटी का दर्जा दिया गया, फिर उसके बाद वहां गुज्जरों की जो पोजीशन बदले गए, वहां के मुसलमानों ने भी समर्थन दिया है, और इसलिए अनंतनाग बारामूला में जो डिलिमिटेशन में कुछ क्षेत्र बदले गए हैं उससे भी इन लोगों को नुकसान होने वाला है। इसलिए Farooq Abdullah के साथ गठबंधन तो नहीं होना चाहिए, एनडीए में ऐसे लोगों की जरूरत नहीं है जो कि भारत विरोधी बयानबाजी करते हैं। अब भारतीय जनता पार्टी के लीडरशिप क्या सोचते हैं, क्या करते हैं, क्योंकि मीडिया में जो खबर है वो सिर्फ और सिर्फ ऐसी संभावना जता दी गई कि अलग चुनाव लड़ने का मतलब एनडीए में शामिल होंगे, Mamata Banerjee अलग चुनाव लड़ेगी एनडीए में शामिल हो जाएगी, या फिर केजरीवाल अलग चुनाव लड़ेगा एनडीए में शामिल हो जाएगा, ऐसा नहीं है। तो इसलिए जम्मू कश्मीर में अलग-अलग ये लोग चुनाव लड़े, घाटी के क्षेत्र में ये मुस्लिम वोटों का बंटवारा हो, हो सकता है कि भारतीय जनता पार्टी इस बार जम्मू कश्मीर के पांच में से कम से कम चार सीटों पर जीत दर्ज कर ले।
जी बिल्कुल सर। सर एक खबर ये आज सामने आई कि 21 फरवरी को Mamata Banerjee Punjab जाएंगी, केजरीवाल और भगवंत मान से मुलाकात करेंगी। इस मुलाकात में क्या खिचड़ी पकेगी?
देखिए, दो चीजें हैं इसमें। पहली चीज ये कि आप वहां क्यों जा रही हो, क्या करने जा रही हो? बंगाल जल रहा है, महिलाओं का खुल्लम खुल्ला जिस तरह से बयान आ रहा है, साफ पता चल रहा है कि टीएमसी का वो शाहजहां शेख कितना बड़ा दरिंदा था, वहां बवाल मचा हुआ है, आप भाग रही हैं वहां। भाई किसानों के पास मिलने जाएंगे। मैं सुना कि भाई किसानों के साथ भी बड़े, भाई बंगाल में कितना अनाज खरीदती हो सरकार, वहां पे कितना किसानों को एमएसपी पे चीजें लेती है? जीरो। मंडी है वहां नहीं। किसान के साथ सहानुभूति दिखाने के लिए आ जाएंगे। तो पहली चीज तो ये कि बंगाल जल रहा है, उसको डाइवर्ट करने के लिए आप एक नया मोर्चा खोल रहे हो। क्या मोर्चा है ये? अंदर खाने कई सारे लोग कह रहे हैं कि कांग्रेस पार्टी तो न घर की रही न घाट की रही, तो कांग्रेस से जो लोग अलग हो रहे हैं, अब जैसे केजरीवाल है वो अलग लड़ेगा, दिल्ली में अलग लड़ेगा, पंजाब में अलग लड़ेगा, असम में, अरुणाचल में, गोवा में, हर जगह उसने उम्मीदवार खड़े कर दिए। तो वो कांग्रेस से बाहर, Mamata Banerjee भी बाहर, अभी और भी लोग बाहर जाएंगे। तो ये मुझे लग रहा है कि कोई थर्ड फ्रंट है ना, पहले तो एक सिंगल यूनाइटेड फ्रंट बनाने की कोशिश कर रहे थे, अब थर्ड फ्रंट बनाने की जो है वो कोशिश चल रही है कि हम एक मोदी को कांग्रेस नहीं हरा सकती, केजरीवाल और ममता मिलकर हरा देंगे। क्या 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 ख्वाब ये लोग पालते हैं, ये समझ में नहीं आता। तो ये बेसिकली खराब किस्म की राजनीति है। आपको अगर वाकई मोदी को हराना था, अगर आप लोग इतना ही डिटरमाइंड थे तो सेक्रीफाइस करते, कांग्रेस पार्टी को दस सीट देते, केजरीवाल चार सीट पे दे, चार सीट देते। तो ये तो करना नहीं है।
दूसरे को नुकसान पहुंचा करके खुद जीतना। भाई केजरीवाल के साथ आप हाथ मिला रही हो, दोगे एक सीट लड़ने के लिए वहां पे? केजरीवाल पंजाब में देगा Mamata Banerjee को लड़ने के लिए? नहीं। फिर, फिर ये किस तरह का गठबंधन है? ये गठबंधन नहीं, ये बेसिकली परसेप्शन, परसेप्शन कि उनको मालूम है कि अगर Mamata Banerjee वोटर्स के पास जाएगी तो लोग पूछेंगे कि भाई तुम तो मुख्यमंत्री हो, दिल्ली में तुम्हारा क्या है? ये केजरीवाल से दिल्ली वाले इसलिए वोट नहीं देते ना कि मुख्यमंत्री तो तुमको बना दिया, दिल्ली में क्या करोगे, कोई सीट नहीं। यही चीज पंजाब में भी होगा कि भाई वहां जाके क्या करोगे, वहां नेशनल पार्टीज को जाने दो। तो ये जो सवाल खड़ा होता है तो आप क्या कहते हो कि भाई मोदी का अल्टरनेटिव हम देंगे, कांग्रेस नहीं दे पाएगी तो हम करेंगे, हम अपने हिसाब से प्रधानमंत्री बनाएंगे। सो Mamata Banerjee भी प्रधानमंत्री बन सकती है। ये परसेप्शन क्रिएट करने के लिए ये तिकड़मबाजी की जा रही है।
जी तो सर, एक तरफ धड़ाधड़ इस्तीफा हो रहा है, विपक्षी गठबंधन से एक एक दल अलग हो रहे हैं, गठबंधन का ख्वाब तो पूरा नहीं हो पाया, लेकिन ये जो थर्ड फ्रंट की बात चल रही है, क्या उसका ख्वाब पूरा हो पाएगा?
देखिए, ये ख्वाब पूरा हो चुका है लगभग। थर्ड फ्रंट का मतलब ये नहीं है कि थर्ड फ्रंट ये लोग मिलजुल कर बनाएंगे। हो सकता है कि ये लोग इंडी अलायंस पर कब्जा करें, ये कांग्रेस बाहर जाएगी। कांग्रेस के साथ कौन से ऐसी पार्टियां हैं जो इंडी अलायंस का पार्ट होने के लिए अपने पहले के अलायंस को तोड़कर आए? जैसे अभी इंडी अलायंस के अंदर जो कांग्रेस के साथ मिलजुल कर बनाए, उसमें बिहार में पहले से महागठबंधन, उसमें से नीतीश कुमार बाहर आ गए, अखिलेश यादव साथ आने वाले नहीं हैं, जयंत चौधरी बाहर हो गए। अब अखिलेश यादव Mamata Banerjee दोनों के करीबी हैं, दोनों अखिलेश यादव के चुनाव प्रचार के लिए Mamata Banerjee आई थी और बोली थी हमें कोई सीट वीट से मतलब नहीं है, हम सपोर्ट करने आए हैं। arvind kejriwal उस गठबंधन से बाहर, यानी कांग्रेस को अलग करने के लिए ये चार पांच नेता काफी हैं, जैसा डॉक्टर साहब ने कहा परसेप्शन। और एक और परसेप्शन की बात Mamata Banerjee के दिमाग में तो है कि अगर हम पश्चिम बंगाल में चुनाव लड़ रहे हैं, केंद्र में तो हमें यह दिखाना ही पड़ेगा कि भाई दिल्ली में, पश्चिम बंगाल में, उत्तर प्रदेश में, पंजाब में, अलग-अलग राज्यों में जितनी सीटों की चर्चा की जाएगी, हम चार पांच पार्टी मिला के ये कांग्रेस के बचे हुए सारे सीटों से ज्यादा पर चुनाव लड़ रहे हैं। और दूसरी बात, Mamata Banerjee के खिलाफ आज मोहम्मद सलीम ने कहा कि हम अलग से मोर्चा बना रहे हैं पश्चिम बंगाल में। ये फुरफुरा शरीफ वाले सिद्दीकी के साथ मिलकर, नौशाद सिद्दीकी जो उसका भाई विधायक है वो भी आया था साथ में, और मोहम्मद सलीम ने कहा कि कांग्रेस और इंडियन सेकुलर फ्रंट आईएसएफ और उसके साथ कम्युनिस्ट पार्टी, वामपंथी पार्टियां, ये तीनों अलग मोर्चा बनाएंगे टीएमसी के खिलाफ और भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ। तो ये मुसलमान कंफ्यूज होंगे, थोड़ा कंफ्यूजन तो उनके अंदर भी होगी कि ये मुस्लिम नेता भी है, दो दो कम्युनिस्ट पार्टी का भी मुस्लिम लीडर, आईएसएफ का भी मुस्लिम लीडर, और Mamata Banerjee के खिलाफ न चल जाए तो उनको बाहर से लाना पड़ेगा वैसे सो कॉल्ड सेकुलरों को, arvind kejriwal जैसे, उसके साथ अखिलेश यादव जैसे, ये मुल्ला मुलायम जो बताया जाता था उनके ही परिवार से हैं, तो इन लोगों को इकट्ठा करके दिखाया जाएगा, देखो हम ज्यादा बड़े मुस्लिम समर्थक हैं, कांग्रेस में कोई नेता है इतना बड़ा मुस्लिम समर्थक? तो ये दो तरह के परसेप्शन जो चल रहा है उसके लिए Mamata Banerjee सोच रही है। इन सारे जो पार्टियां हैं मिलकर हो सकता है कि कांग्रेस को इंडिया अलायंस से बाहर करे, कांग्रेस फिर से जैसा कि इन्होंने कहा कि यूपीए में वापस आ जाए।
बिल्कुल सर, बहुत बहुत धन्यवाद आप दोनों का।
धन्यवाद।
धन्यवाद।
तो पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री Mamata Banerjee 21 फरवरी को Punjab का दौरा करेंगी, केजरीवाल और भगवंत मान से मुलाकात करेंगी। तो वहीं विपक्ष में इस्तीफों का दौर भी जारी है, साथ ही इंडिया अलायंस के साथ ही एक एक कर अलग होते दिख रहे हैं। पूरा विपक्ष बिखर चुका है। आप अपनी राय कमेंट कर लिखें। देखते रहिए capital TV. नमस्कार।